क्रांति का यह पर्व आया, ज्ञान का संदेश लेकर, ज्ञान का संदेश लेकर। क्रांति का यह पर्व आया, ज्ञान का संदेश लेकर, ज्ञान का संदेश लेकर। गहन तम की निशा बीती, भोर आया भाग्य लेकर। दे रही संदेश जग को, प्रकृति भी करवट बदल कर। छोड़ तंद्रा उठ पड़ो अब, छोड़ तंद्रा उठ पड़ो अब, कर्म का संदेश लेकर, कर्म का संदेश लेकर। क्रांति का यह पर्व आया, ज्ञान का संदेश लेकर, ज्ञान का संदेश लेकर। सूर्य की अरुणिम विभाले, किरण बन उतरा नयन में। साधना का हो बसेरा, गंध बन विचरो पवन में। मातृभू का भार हर लो, मातृभू का भार हर लो, प्रेम का संदेश देकर, प्रेम का संदेश देकर। क्रांति का यह पर्व आया, ज्ञान का संदेश लेकर, ज्ञान का संदेश लेकर। क्रांति का यह पर्व आया, ज्ञान का संदेश लेकर, ज्ञान का संदेश लेकर। क्रांति का यह पर्व आया।
शांति। पल भर जब भी होते अकेले, पास मेरे आ जाते हो। धीमे धीमे कानों में अनहद नाद सुनाते हो। एक किरण अनदेखी आती, राह दिखा कर जाती है। भरते हुए कभी न देखा, पर झोली भर जाती है। एक बार कहा तुम मेरे हो, सौ बार तुम्हारा प्यार मिला। एक कदम चले तेरी राह पे तो जन्म जन्म का साथ मिला। ऐसी करुणा, ऐसी ममता तेरी याद दिलाती है। प्यार में प्रभु के दिल खो जाता, आंख सजल हो जाती है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। सोचो तुमको कौन मिला, कौन तुम्हारा साथी है। भगवान साथी बना है, परंतु साथी चाहता है कि हम कैसे बन जाए स्वतंत्र, इंडिपेंडेंट, आत्मनिर्भर, हद के सारे आधार टूट जाए। कई बार गुरु अपने शिष्य को सिखाता है और अंतिम शिक्षा उसकी ये होती है कि तुम्हारे सारे विघ्न हट गए, पर तुम्हारे लिए अंतिम विघ्न मैं खुद हूं। तुम्हारे सारे विघ्न हट गए, पर तुम्हारे मार्ग में अब एक ही विघ्न बचा है, और वो कौन है? वो मैं हूं। इसके लिए अब मुझे ही हटना पड़ेगा। जब तक मैं नहीं हटूंगा तुम्हारी उन्नति नहीं होगी। किसी देश में एक राजमहल का निर्माण हो रहा था और राजमहल के निर्माण में जब दरवाजे का निर्माण, जो मुख्य द्वार था, उसका निर्माण हो रहा था, तो राजा ने कहा इस पर एक ऐसा चित्र निकाला जाए कि जो आज तक कभी किसी ने नहीं निकाला, और इस देश का जो सबसे बड़ा चित्रकार है उसको बुलाया जाए। बहुत सारे चित्रकार आए और उसमें से जो सबसे प्रसिद्ध और सबसे अच्छा था उसको चुना गया। उसके अपने ढेर सारे शिष्य भी थे और उसको कहा गया कि तुम इस द्वार पर एक यूनिक, सबसे अप्रतिम, अद्वितीय चित्र निकालो।
तो वो चित्र निकालने बैठ गया। पर उसका ये नियम था, जब वो चित्र निकालता था, उसका जो शागिर्द था, उसका मुख्य शिष्य, उसको पास में बिठाता था। और चित्र पूरा होने के बाद अपने शिष्य से पूछता था, ठीक है? अगर शिष्य ने कहा ठीक है तो ही वो आगे बढ़ता था या रुकता था। तो चित्र निकालता है, बहुत सुंदर। चित्र को पूछता है, शिष्य कहता है, नो, ठीक नहीं है। उसको हटाता है, दूसरा निकालता है, शिष्य से पूछता है, कैसा है? शिष्य कहता है, ना। ऐसा सौ बार होता है। सौ चित्र निकालता है, सौ बार अपने मेन शिष्य से पूछता है। शिष्य कहता है, ठीक नहीं है। फिर उसकी इंक जो होती है ना, पुराने ज़माने की कहानी, खत्म हो जाती है। शिष्य से कहता है, जरा जाओ, इंक बना कर लाओ। शिष्य जाता है। और जब शिष्य वापस आता है, तब तक चित्र बन चुका होता है और शिष्य कहता है, बस यही वो चित्र है, यही तो चित्र है, सबसे बेस्ट। तो ये पहले क्यों नहीं निकाला? गुरु कहता है, तुम ही बाधा थे, तुम यहाँ जो बैठे रहते थे ना, तुम ही बाधा थे, जैसे तुम हट गए चित्र बन गया। तुम बाधा क्यों थे? क्योंकि जब तुम यहाँ खड़े रहते थे और चित्र को देखते रहते थे, मेरे मन में निरंतर यही चलते रहता था कि तुम्हें पसंद आएगा कि नहीं आएगा। तब बुद्धि तुम में अटकी रहती थी। तुम जैसे हट गए वैसे मेरे अंदर का जो मैं था वो भी हट गया। और चित्रकार चित्र तभी बना सकता है जब उसके अंदर का मैं हट जाता है। तो जब तुम हट गए, यू चला गया और आई भी चला गया, तब अपने आप वो प्रकट हो गया जो होना था। इसके लिए चित्रकार अकेले ही चित्र बनाता है। दूसरा भी क्या हो जाता है? बाधा। तो कल हमने बारह संदेश देखे थे, बारह ड्रिल देखी थी, छह संदेश। आज सात संदेश और फिर बारह ड्रिल। पर इसके पहले कि आज की ड्रिल्स की चर्चा करें, पहले कल की ड्रिल की चर्चा करते हैं। कल कौन कौन सी ड्रिल देखी? पहले तो ऊपर जाने की ड्रिल, जितना हो सके शरीर के बाहर निकलने का अभ्यास करना। शरीर में रहते ही सब गड़बड़ चालू हो जाती, सारा व्यर्थ चालू हो जाता। इसके लिए मुख्य पुरुषार्थ क्या है? मन से, शरीर से बाहर जाना। फर्स्ट। सेकंड, देही अभिमानी स्थिति, उसमें क्या?
शरीर को स्थिर करने का अभ्यास तो कल किया ना, थोड़ा थोड़ा, किश्तों किश्तों में एक घंटे तक ले जाना है उस अभ्यास को। दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट, आधा घंटा, फोर्टी फाइव मिनट्स, पैंतालीस मिनट और फिर एक घंटा। एक घंटे तक शरीर को स्थिर रखने का अभ्यास, और समय है दोपहर का। इससे एक चीज़ का पता चलेगा कि मन कितना चंचल है। दूसरा, और एक चीज़ का पता चला, मन दो जगह भागता है, अतीत में या तो भविष्य में। जो कुछ हुआ है उस वो अपने आप याद आता है, और जो होने वाला है या होगा उसकी कल्पनाएं करता है। बस ये दो ही मार्ग है उसके भागने के। वर्तमान में वो रहना ही नहीं चाहता। यह इतना बड़ा रहस्य उद्घाटन होगा जब एक घंटा शरीर को स्थिर करने का अभ्यास। दर्द होता है तो दर्द को साक्षी होकर देखना है। घुटनों में दर्द होगा, हाथों में दर्द होगा, पैरों में दर्द, सुन हो जाएंगे, सो जाएंगे पैर, बैकएक, मच्छर, अदृश्य मच्छर। योग से हमें कौन उठाता है? मन हमें योग से कौन उठाता है? जब हम योग में बैठते हैं, आधा घंटा हो गया, हमारे अपने अंदर की बेचैनी कोई और नहीं उठाता। मन बेचैन है अंदर से, इतनी बेचैनी भरी है उसमें कि उसे कुछ करना है, कुछ और क्या करना है पता नहीं, पर यहां से उठ जाओ बस, यहां से उठे कुछ भी करो, फिर कुछ खा लो या किसी से बात कर लो या कोई टहल लो, कहीं देखो, कहीं कुछ तो करो, पर बैठना नहीं है बस। भयंकर विद्रोह, चेंज। तो शरीर को स्थिर रखने का दूसरा, तीसरा बताया था बाबा से दृष्टि लेना, कैसी प्रेम पूर्ण दृष्टि है उसकी, प्रेम का सागर भराया है। अगला, मुझ पर क्या हो रही है? दिव्य गुणों के फूलों की वर्षा। ये याद नहीं रहता है, इसको बार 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 याद लाना है। चलते फिरते वर्षा हो रही है मुझ पर। अगला, तीन गुलाब, कौन कौन से? पहला लोहे का गुलाब, दूसरा पित्तल, हल्का पित्तल का, तीसरा नेचुरल, सहज। सहज गुलाब की पंखुड़ी ऐसे ऐसे खिल निकल जाती है सहजता से। देह देह के संबंध गिर गए। अगला, किसी के विचारों को काटना नहीं है, जो भी कुछ कह रहा है उसको सम्मान देना है।
मतभेद हो सकता है, पर मन भेद ना हो। सुभाष चंद्र बोस कहते थे, महात्मा गांधी के साथ मेरा क्या है? मतभेद है, क्योंकि उनका मार्ग अलग है, मेरा मार्ग अलग है, परंतु हमारा मन भेद नहीं है। लक्ष्य दोनों का एक ही है, स्वतंत्रता। तो और मतभेद तो होने ही चाहिए। मतभेद अर्थात डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन। हर एक की एक ओपिनियन हुआ तो कैसे चलेगा? हर एक की बुद्धि अलग अलग, और इतना डिफरेंस हो सकता है, बिल्कुल एक कहता है ब्लैक, दूसरा कहता है वाइट, इतना डिफरेंस हो सकता है, परंतु सब संगठन के सूत्र में बंधे हुए हैं। उसकी रीति से वो ठीक है, हमारी रीति से हम ठीक है। एक व्यक्ति जंगल जाता है, झाड़ के नीचे सोता है और आके कहता है, मैंने एक ऐसा प्राणी देखा है, लाल लाल प्राणी है पूरा, तुम जरूर जाकर उस झाड़ के नीचे बैठना। बहुत वो वो उसी झाड़ पे है वो प्राणी, और कहीं नहीं है। वो दूसरा जाता है, झाड़ के पास बैठता है, देखता है, अरे एक पीला प्राणी। आके कहता है हाँ मैंने भी देखा, पर वो पीले रंग का था, लाल रंग का नहीं था वो। वो कहता है क्या बात कर रहे हो, मैंने देखा। वो कहता है मैंने देखा। तीसरा कहता है मैं जाके देखता हूँ। वो जाके देखता है, हरा दिखता है उसको, प्राणी तो है पर हरे रंग का है। कहते ये क्या हो रहा है? वो कहते चलो तीनों चलते हैं। प्राणी एक ही था, रंग बदल रहा था। कौन था? गिरगिट, कमेलियन, सभी ठीक है, वो भी राइट है, वो भी राइट है, वो भी राइट है। जब उसने देखा तब वो राइट है, जब उसने देखा तब वो राइट है, जब उसने देखा तब वो राइट है। हम ये कह ही नहीं सकते कि तुम गलत हो, क्योंकि हमें क्या पता है किसके बारे में। इसके लिए शांति धारण करो। अगला, हर एक के विचारों को सम्मान। हमारा मॉडल ऊपर बना हुआ है और बाबा उस पर काम कर रहा है। दो तरफ से काम चालू है, एक हम काम कर रहे हैं और वो भी काम कर रहा है उधर से। इधर से घिसाई पिटाई चालू है, उधर से छन्नी लेके वो भी काम कर रहा है, तो डबल वर्क। नेक्स्ट, एकांत, अंतर्मुखता और चेकिंग। अगला, मधुबन के करीब लाना है। जैसे बाबा सबको अपने बाहों में लेता है, हमें विश्व की आत्माओं को अपने करीब लाना है। अगला, कार्ड को सजाना, चित्र निकालने हैं। अगला, स्वर्ग की टिकट और लास्ट में ज्ञान स्नान। बाद में नदी रास्ता बदल देगी अपना, फिर मत कहना नदी कहाँ गई, फिर मत कहना दरवाजा बंद हो गया, और फिर जिन्होंने भरा है उनसे मांगेंगे थोड़ा दे दो। तो कल हमने ये बारह ड्रिल देखी। ये सारी बारह ड्रिल जो थी वो पहले जो छह अव्यक्त संदेश थे उनकी थी। आज का अगला संदेश नंबर सात, ये तेरह संदेश है जो ब्रह्मा बाबा अव्यक्त होने के बाद आए।
सातवां जो था हमने एक्चुअली ले लिया था पहले दिन ही, पर उसमें कुछ और भाग भी था। तो उसमें दादी वतन में जाती है, ब्रह्मा बाबा और सब लोग बैठे हैं और बहुत बिजी है और ढेर लगा हुआ है पत्रों का। कौन से पत्र है? उलानों के, उलानों के पत्र है। और उलानों के पत्र पढ़कर फिर बाबा ने एक उत्तर दिया। उत्तर था बाबा का, ब्राह्मण कुलभूषण सदर्शन चक्रधारी हे रत्न बच्चों प्रति समाचार यही है कि सभी बच्चों के उलानों के पत्र सूक्ष्म वतन में पाए। रेस्पॉन्ड में बाप दादा बच्चों को कह रहे हैं कि ड्रामा की भावी के बंधन में सब आत्माएं बंधी हुई है। ये मत कहना कि ये ऐसा क्यों करता है और वो वैसा क्यों करता है। जहां जिसका पार्ट होगा और जब जिसका पार्ट होगा वो उसी अनुसार व्यवहार करेगा। कोई प्रश्न मन में ना हो कि ये ऐसा क्यों हो गया, ये वैसा क्यों हो गया। ड्रामा, ड्रामा की भावी के बंधन से सर्व आत्माएं बंधी हुई है। सभी पार्ट बजा रहे हैं, सभी पार्ट बजा रहे हैं और केवल निर्दोष नहीं, संपूर्ण hundred percent, two hundred percent निर्दोष, टू हंड्रेड। इसके लिए किसी के पार्ट को देखकर हलचल में नहीं आना। जो हो रहा है ऐसा ही हुआ था, जो हो रहा है वही सत्य है, जो हो रहा है वही होना चाहिए। बाबा के पास कितनी स्क्रिप्ट आई थी ड्रामा की? ढेर सारी। कोई फिल्म बनती है तो डायरेक्टर के पास स्क्रिप्ट आती है ढेर सारी, फिर उसमें से वो एक सिलेक्ट करता है, हाँ ये ठीक लग रही है। वैसे बाबा जब बैठा होगा ड्रामा बनने से पहले और इतनी स्क्रिप्ट लेके थी उसके पास, उसको लगा हाँ ये वाली जरा ठीक लग रही है, उसने ये वाली चुनी। और हम कहते हैं कि ये सीन ठीक नहीं है, वो सीन ठीक नहीं है, इस सीन को थोड़ा हटा दो, उस सीन को हटा दो, एडिटिंग। ये ड्रामा ऐसा है कि इसमें एडिटिंग की आवश्यकता नहीं है और तुम्हारे एडिटिंग की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। <laughs> ये अनएडिटेड ही ब्यूटीफुल है। Drama is more beautiful than your desire. कहा जाता है ये ड्रामा तुम्हारी इच्छा से बहुत ज़्यादा सुंदर है। अगर तुम अपनी इच्छा इसमें डालने लगो ना, सारा गड़बड़ हो जाएगा। अभी ये सुपर हिट है ड्रामा, एकदम ब्लॉकबस्टर मूवी है। <laughs> Best choreography, best actor, best actress, best supporting actor, best villain, best dialogues, best song, best lyrics, best singer, best dancer. कितने अवार्ड है इसको? बेस्ट न्यू कमर, कितने अवार्ड्स मिले हैं इसको? Best director, best script, best <laughs> side kicks, सब बेस्ट मिला है। और हम कहते हैं ये ठीक नहीं है, इसको हटाओ। ड्रामा बनाने वाला बुद्धिमानों की बुद्धि है, तुम बाप से ज्यादा बुद्धिमान हो क्या? उसको पता है कब क्या करना है। तो बाबा कह रहे हैं ड्रामा की भावी के बंधन में सब आत्माएं बंधी हुई, सभी पाठ बजा रहे। अभी ड्रामा के मीठे मीठे बंधन अनुसार आज Avyakt Vatan में पाठ बजा रहा हूँ। सभी बच्चों को दिल व जान सिख व प्रेम से अव्यक्त रूप से याद प्यार बहुत बहुत स्वीकार हो। जैसे बाप की स्थिति है वैसे बच्चों की स्थिति रखनी है। बाबा की स्थिति कहती थी मम्मा चली गई, कोई सदमा ही नहीं है, कोई शौक ही नहीं है। मनोरिंद्र दादी कहती थी बाबा के पास हम गए, रोने लगे। बाबा कहते रोती हो, अरे हमारी मम्मा चली गई, कोई फर्क ही नहीं, अनडिस्टर्ब्ड। तो फर्स्ट संदेश, सातवां नंबर संदेश, या कहो आज का संदेश नंबर वन, ड्रामा की भावी, ड्रामा की भावी। ड्रामा परफेक्ट है, ड्रामा परफेक्ट है, कुछ भी गलत नहीं हो रहा है, जो हो रहा है वही होना चाहिए था। ड्रामा न्यायकारी है, संपूर्ण न्यायकारी ड्रामा इज जस्ट, इसमें इनजस्टिस हो नहीं सकता। ऊपर से दिख रहा है इस पर अन्याय हो रहा है, उस पर अन्याय हो रहा है। क्या इस ड्रामा में किसी के साथ, क्या भगवान अन्यायकारी ड्रामा बनाएगा? वो जो न्याय का सागर है, वो जो सुप्रीम और चीफ जस्टिस है, क्या उसके जुरिस्डिक्शन में अन्याय है? असंभव। क्योंकि हमें एक जन्म की बातें दिखाई दे रही है, हमें क्या पता हमने क्या गुल खिलाए हैं तिरसठ जन्म, हमें क्या पता हमने कितने एक एक जन्मों में पता नहीं। और हर जन्म में ब्राह्मण आत्माएं बड़े बड़े पोस्ट पर ही थी, ये तो समझ लिया ना। हम सब सेलिब्रिटीज बैठे हैं यहाँ, तब भी सेलिब्रिटी थे, अब भी सेलिब्रिटी है। हजारों फॉलोअर्स थे इनके। एक राजा का गलत निर्णय, उसकी प्रजा कितनी, एक लाख की प्रजा, सब सफर किए एक लाख, एक निर्णय की वजह से। मीर जाफर, सिराजुद्दौला, ये सारे जो थे, कितने सारे थे। हमारा एक निर्णय ने इतने लोगों ने सफर किया, वो सारे हमें दुख दे रहे हैं। और अभी वाले लोग कहते हैं देखो इसके साथ कितना अन्याय कर रहे हैं।
तो ड्रामा की भावी point number drill number one और वो दूसरी ड्रिल तो हम देख चुके थे कि जिसमें बाबा को पूछा गया आपकी अंतिम स्थिति क्या थी, तो बाबा ने क्या बताया था? दो फोर्स थे, कर्म भोग और योग बल, जैसे मल्ल युद्ध हो रहा है मैं देख रहा हूं, और तीन अवस्थाओं का वर्णन किया था। एक बाबा खींच रहे, बच्चों का शुद्ध मोह, परंतु खींच नहीं रहा है, पर यह भी संकल्प नहीं है कि मुझे वो छुट्टी नहीं ली वगैरह। और तीसरा, आत्मा शरीर से बाहर जा रही है। ये तीन का अभ्यास हमको रोज करना है। जब भी लेट जाओ तो क्या अभ्यास करो, वो दुनिया से कनेक्शन जो सिल्वर कॉर्ड से वो कट रहे हैं, बाबा खींच रहा है उसकी याद, और मैं आत्मा शरीर से अलग हो रही हूँ। एक एक अंग से अपने आप को डिटैच करना है। अंगूठे से अलग हो रही हूँ, पेट से अलग हो रही हूँ, छाती से अलग हो रही हूँ, हाथों से अलग हो रही हूँ, पीठ से, पेट से, शरीर डेड डेड हो रहा है और मैं निकल रही हूँ। तो ये था पहला अभ्यास आज का। तो ये तो हम देख चुके हैं, अभी आज का। तो दादी कहती है, जब मैं वतन में गई तो वहाँ कोई नज़र नहीं आया, फिर इधर उधर चक्कर लगाया, फिर देखा ब्रह्मा बाबा, मम्मा, विश्व किशोर भाई वो सब बैठे हुए हैं और नक्शा बना रहे। कौन सा नक्शा? तो बाबा ने कहा, जब जैसे मार्शल के पास सारे नक्शे रहते हैं, कहाँ कहाँ क्या क्या हो रहा है, वैसे यह स्थापना का कार्य भी चल रहा है। तो बाबा ने देखा यहाँ पर तीन प्रकार के संगठन थे। पहले तो लाल चीटियाँ थी जिसका संगठन जा रहा था, दूसरा परमधाम में मूल वतन में आत्माएं की क्षमा का संगठन, और तीसरा ब्राह्मणों का संगठन। और फिर लास्ट में यहाँ कहा संगठन की शक्ति। संगठन की शक्ति है तो कोई भी हिला नहीं सकता। जैसे देखो बाप दादा ने कहाँ कहाँ से चुन चुन कर संगठन बनाए, तो बच्चे भी जब संगठन में चलेंगे तो माया का वार नहीं होगा। जैसे गुलाब का फूल व कोई भी फूल होता है तो उसको योग्य स्थान पर रखेंगे और अकेले पत्ता होगा तो हाथ से जल्दी मसल देंगे। तो बच्चों को भी संगठन रूपी गुलदस्ता होगा तो विजय प्राप्त करते रहेंगे, कोई वार नहीं कर सकेगा। इसलिए कहते हैं सभी बच्चों को कहना कि संगठन ही सेफ्टी का साधन है। तो सबसे पहली ड्रिल आज की, संगठन क्या है? सेफ्टी का साधन, चाहे कैसे भी हुए, पर बाबा बाबा तो कहते हैं कम से कम। और संसार के लोग जिनको भगवान का ही खबर नहीं है, उनके विकारी वाइब्रेशंस है। यहाँ पर पवित्र प्रकंपन है। प्रॉब्लम केवल अहंकार का हो सकता है, परंतु लगभग सभी काम विकार के से तो मुक्त है। वो जो संसार जिस हद तक काम विकार में डूबा हुआ है, वैसा काम विकार नहीं है।
क्रोध हो सकता है, लोभ हो सकता है, मोह हो सकता है, अहंकार, ये सब हो सकता है। पर फिर भी ये सब होते हुए भी तीन विशेषताएँ सब में है। पहला, बाप को पहचाना। दूसरा, पवित्र जीवन धारण किया कि अपने अपने तरीके से। तीसरा, अपने जीवन को भगवान के प्रति समर्पित किया अलग अलग ढंग से, चाहे यहाँ रह के, चाहे संसार में रह के, गृहस्थ में रह के। ये तीन विशेषता हर ब्राह्मणों में है, इसलिए वो महान है। चाहे बाकी <laughs> संडे की मुरली, चाहे कोई पक्का रावण ही क्यों ना हो, पक्का रावण, उसके प्रति भी शुभ भावना शुभ कामना रखो, क्योंकि बाबा रखे हुए हैं। इसलिए क्या बाबा को पता नहीं कौन कैसा है? उसको हर एक के बारे में सब कुछ पता है, केवल इस जन्म नहीं, सभी जन्म। हमारी सबसे बड़ी कमी और हमारी सबसे बड़ा अवगुण बोथ दोनों उसको पता है। तो सबसे पहला आज का पॉइंट, संगठन को छोड़ना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए, क्योंकि संगठन के किले से बाहर जाते ही विकर्म चालू हो जाते हैं। बाहर जाएँगे, छह मास बाहर रहो, रास्ते से चलते चलते इच्छा होगी कुछ खा लूं मार्केट से, कौन दिख रहा है? ये सबसे पहला पतन चालू हो जाता है अपने आप, और भोजन से पहला चालू होगा। कुछ करने की इच्छा होगी, कुछ खाने की इच्छा होगी, कुछ तो होगा। दूसरा वो अच्छा, पहला ड्रामा, दूसरा संगठन, तीसरा इसमें दादी कहती है आज जब मैं वतन में गई तो बाबा बिजी थे, और फिर इसमें तीन प्रकार के फूल बताए। पहले फूल जो बिल्कुल दिल पर चढ़े हुए अनन्य बच्चे, दूसरे अच्छे हैं परंतु उनमें कुछ कमी है, तीसरे प्रजा क्वालिटी वाले। और बाबा ने ये सारे गुलदस्ते देखे और लास्ट में कहा कि पहले तुम आए तो प्रजा नहीं थी, लेकिन अब तो तुम फूलों की शोभा ही प्रजा रूपी पत्तों से, इसलिए बाप दादा कहते हैं प्रजा बनाओ, क्रिएट सब्जेक्ट्स। प्रजा बनाना अर्थात क्या करना? पकड़ पकड़ के कोर्स कराना क्या? प्रजा बनाना अर्थात क्या? ज्ञान सुनाना। छोड़ेंगे नहीं तुमको, सुना होगा किसी और से, हम हम सुनाएँगे। प्रजा बनाना अर्थात क्या?
प्रजा बनाना अर्थात क्या? इसमें दो काम करने हैं, प्री सेवा सकाश एंड पोस्ट सेवा सकाश। जिसकी सेवा करनी है उसको पहले ही सकाश देना और सेवा कर हो गई उसके बाद में वापस सकाश देना। जैसे दादी का उदाहरण, दादी बीकानेर से वापस आई, बीकानेर की महारानी थी, उसकी क्वीन मदर, उसकी सेवा करके आई। बाबा ने पूछा दादी को क्या कर रही हो शाम के योग में? दादी ने कहा शिव बाबा को याद कर रही हूँ। और क्या कर रही हो? बाबा आपको याद कर रही हूँ। और क्या कर रही हो? बस और कुछ नहीं कर रही हो। बाबा ने कहा तुम किसकी सेवा करके आई? उस महारानी की सेवा करके आई ना? तब उसकी बुद्धि का योग शिव बाबा से जोड़ना ये तुम्हारा काम है। पोस्ट सेवा सकाश। तो आज जिन लोगों की हम सेवा करने वाले हैं सारे दिन भर, अमृत वेला उनको सकाश देनी है और नुआ शाम के योग में वापस उन सबको इमर्ज करना और फिर वापस उनको किरणें देना। अगर कोई भी सेवा नहीं की तो हमारा दूसरी आत्माओं के संपर्क में आना ये भी सेवा है। केवल हमारा खड़े रहना, हमारे वाइब्रेशंस भी तो कुछ है कि नहीं है। जरूरी है कि हमने किसी को ज्ञान सुना दिया, किसी ने हमने पूछा, हमसे पूछा कि वो रास्ता कहाँ है, हमने कहा यहाँ से जाओ, वहां से जाओ, वहां है, बस इतना ही किया, उतना काफी है। जो संपद संपर्क में आ रहे हैं उनकी भी सेवा है। उनको सबसे बड़ी सेवा तो यह है कि किसी को दुखी ना करना। <laughs> ये सबसे बड़ी सेवा है। मेडिसिन में, मेडिकल साइंस में हर किताब में एक चीज लिखी रहती है, पेशेंट को ठीक करो ना करो, उसको हार्म नहीं करना, ये पहले का पहला काम करो। डू नो हार्म, मतलब जो उसकी बीमारी है उतनी ठीक है, तुम्हारे इलाज की वजह से उसकी बीमारी बढ़ ना जाए, ये पहला काम करो। गुड लॉर्ड सेव अस, एक प्रार्थना हिपोक्रेटिस की मेडिकल की किताब में होती है। To make the treatment of the disease more grievous than the disease itself. Good Lord save us. हे प्रभु हमें बचाओ बीमारी से, बीमारी का इलाज ज्यादा खतरनाक बनाने से पेशेंट के लिए। हे प्रभु हमारी रक्षा करो। हिपोक्रेटिस की प्रतिज्ञा है, ऐसी एक प्रार्थना है, हर किताब में स्टैंप लगा रहता है। तो सेवा, हमें याद है हम एक बार बाइक से जा रहे थे, तो स्टेशन है ना, बस स्टैंड, वहाँ पे कोई एक लड़का खड़ा था, बहुत सारा सामान था, हम जा रहे थे। तो उसने कहा कि तुम दिलवाड़ा जा रहे हो? हम उधर तो जा नहीं रहे थे, हम कहीं और जा रहे थे। तो उसका सामान हमने देखा, हाँ, बैठ जाओ। तो उसको बैठा, इतना सामान एक इधर इधर एक इधर एक सामने लेके उसको गए और उसको छोड़ दिया। वो जाते जाते पूछने लगा आप कहाँ जाने वाले थे? हमने कहा हम वो साइड जाने वाले थे, सनसेट। तो वो कहाँ है? तो उसने कहा, हमने कहा वो यहाँ नहीं, वो उधर है। बस छोड़ दिया उसको।
तो वो तो कुछ और काम से आया होगा इधर, पर और उसने कहा था आप कहाँ काम करते हो, हमने कहा यहाँ काम करते हैं, और वो चला गया। कई महीनों के बाद एक फ़ोन आया था कि मैं वो बोल रहा हूँ जिसने आपको छोड़ा था <laughs> जिसने आपको, आपने जिसको छोड़ा था। तो मैं किसी और काम से आया था, तो यहाँ फिर मैंने वो सेंटर ढूंढा और वहाँ गया, और वहाँ उसने कोर्स किया। कोर्स कराने वाले अलग, और ज्ञान में आया और चल पड़ा, हमारा कोई लेना देना नहीं उससे। और ये कोई बहुत बड़ा काम भी नहीं था, कोई कोई भी करता है ये तो, कुछ भी बड़ा काम नहीं है, मानवता है ये तो, कोई भी करेगा ऐसा। हाँ। हाँ, तो प्री सेवा सकाश, पोस्ट सेवा सकाश, जिसकी सेवा कर दी आज अमृत वेला उसको ज़रूर इमर्ज करना है, चाहे उसका कोर्स कराया, चाहे कोई भी मदद की, या कुछ भी जिसके संपर्क में भी आ गए उसको। हम अपना पर्सनल बताते हैं, हम अमृत वेला हर दिन ये सोचते हैं कि आज जितने पेशेंट आने वाले हैं, अब पता नहीं कौन आएगा कैसे आएगा, पचास साठ तो फिक्स है, कहाँ कहाँ से आते हैं, उन सबको ये किरणें नहीं कि उनकी बीमारी ठीक हो जाएगी, उनके अपने हिसाब है, वो बीमारी ठीक हो ना हो वो अपना है, पर उनको तीन प्रकार की सकाश, divine light, divine love, divine purity, परमात्मा प्रकाश, परमात्मा ज्ञान, परमात्मा शक्ति और परमात्मा पवित्रता, ये तीन ही किरणें देनी है, पवित्रता, ज्ञान और शक्तियाँ। पवित्रता, ज्ञान, शक्तियाँ, ये देना है बस, ये डिवाइन डोज है। वो कौन है क्या है हमें पता नहीं, पर जो भी है उसको ये माफ़ी मांगना, माफ़ करना वो अलग चीज़ है। ये एक इम्पार्शियल सकाश है, प्रभु की प्रकाश, परमात्मा ज्ञान, डिवाइन लाइट या डिवाइन नॉलेज, डिवाइन प्योरिटी और डिवाइन पावर्स, उसकी दिव्य शक्तियाँ भर दो बस। हमारा उससे कोई ये नहीं, हम डिटैच है, उसको ये शक्तियाँ मिले। तो ये एक। नेक्स्ट, अगला, हाँ, इसमें दो रूप है कि इस बार बाबा ने कहा कि स्नेह का रूप तो बहुत अच्छा देखा, परंतु स्नेह के साथ शक्ति रूप की स्थिति जो बाबा बच्चों की बनाना चाहते वो अब तक कम है। स्नेह के साथ क्या चाहिए? शक्ति। प्यार तो बहुत है, बाबा बाबा बाबा, पर पावर कहाँ है? पावर अर्थात सारी परिस्थितियों में अचल अडोल। पावर अर्थात बिल्कुल हिलना डुलना नहीं, कुछ भी हो जाए स्थिर निश्चय में, साक्षी। और ऐसे कोई काम नहीं करना जिसमें लोकोपवाद का भय हो, जिनमें हमें क्लैरिफिकेशन, एक्सप्लेनेशन, जस्टिफिकेशन ये सब देना पड़े। सत्य जो होता है उसे क्लैरिफाई, जस्टिफिकेशन देने की जरूरत नहीं।
इसके लिए लोकोपवाद जहाँ हो वो काम नहीं करने। और एक चीज़ बहुत अच्छी यहाँ पर है, बहुत पावरफुल चीज़। दादी कहती है कि आज जब मैं वतन में गई तो ऐसा लग रहा था जैसे सूर्य के नज़दीक जाए तो सूर्य की गर्मी इस समान सकाश तेज आती थी। ऐसी ही आज वतन में जैसे कि आग बढ़ती गई है तो ऐसा होना हो रहा, लग रहा है जैसे भट्टी में आग जल रही है। आज बाबा लाल लाल लाइट में जैसे अव्यक्त फीचर से दिखाई दे रहे हैं और सूर्य के समान किरणें निकल रही है। क्या देखा नीचे बहुत बड़ी सभा है। फिर वतन में गई तो देखा कि मेरे पर भी वह किरणों की लाइट पड़ रही है। कुछ समय के बाद मैं बाबा से उसी रूप में मिली और कहा कि बाबा भोग लेकर आई हूँ। अब सुनो क्या है। बाबा भोग स्वीकार करते हुए सिखला रहे थे कि खाते समय जैसे लाइट माइट की स्थिति में रहना है। क्या करना है? खाई, खाते समय लाइट माइट की स्थिति कैसे होगी ये? सबसे पहले तो खाना जो खा रहे हैं वो लाइट हो। वो जितना हेवी गरिष्ठ और हेवी होगा, लाइट माइट की स्थिति ऊपर से तो दिखेगी नहीं, क्योंकि उंगलियां चाटते रहेंगे एक तरफ तो। इतना स्वादिष्ट टेस्टी व्यंजन की याद में निरंजन की याद खो जाएगी। तो लाइट माइट की स्थिति में खाना अर्थात क्या क्या चीजें आएगी इसमें, ये एक ड्रिल है। नहीं नहीं, लाइट माइट की स्थिति में बाबा जैसे खा रहे हैं। सबसे पहला तो मौन, एकांत में खाना, अकेले में खाना, मौन में खाना। जरूरी नहीं अकेले मतलब अपनी थाली उधर लेके जाना, सबके साथ में है परंतु एकांत में है, मौन में है। बाबा भोजन कर रहे हैं, उधर से कुंज दादी आ गई और अपना सर्विस समाचार सुनाने लगी। बाबा ने क्या कहा, कुंज तुमने अपने बाबा को साजन से अलग कर दिया। कितनी बार सुना है कुंज दादी ने अनुभव। कुंज तुमने बाबा को अपने साजन से जुदा कर दिया। सबसे पहला जितना हो सके मौन में, दूसरा एकांत में, तीसरा अपना ध्यान केवल थाली में रखो। ये जो थाली है ना, plate gazing, food gazing, fruit gazing, एक एक जो खा रहे हो ना उसको प्रेम से दृष्टि देते देते खाओ, जो भी हो फिर वो। अब इसका हम नहीं बता रहे क्या खा रहे, कुछ भी हो फिर, रोटी है तो ये संकल्प से खाओ, धन्यवाद उस धरती को, उस किसान को, उसने लाया, साफ करने वाले, बनाने वाले, भोग लगाने वाले, परोसने वाले, जिसके पैसे से आया, सब सबको धन्यवाद। धन्यवाद के भाव से खाओ, बिना कंप्लेंट के।
कितनी बार ऐसा हुआ है कि जगदीश भाई के लिए अनुभव सुनाया गया है। जगदीश भाई और दादी जान, और शायद बड़ी दादी थी या जानकी दादी थी पता नहीं, ये अमेरिका में गए थे। तो एक बहन अनुभव सुनाती है कि परोसा गया भोजन। तो जो बहन ने भोजन बनाया था उसने भोजन बनाया और नमक वो सब, नमक मिर्च कुछ भी नहीं, मसाला कुछ भी नहीं डाला, भूल गई। उसने छोक लगा के रखा, उसको लगा दूसरी बहन आएगी वो डाल देगी, और वो वैसा ही रह गया। और फिर वैसा ही भोजन सबको परोसा गया। जगदीश भाई बैठे थे, जानकी दादी या जानकी दादी, वो जो किताब है ना नई निकली है जगदीश भाई पर, उस पर लिखा है ये अनुभव। तो वो खा रहे, किसी ने कुछ भी नहीं बोला। फिर जिस बहन ने बनाया था भोजन वो बैठी, तो उसने कहा ये क्या है, कुछ भी नहीं है इसमें, घास फूस, सूखा सूखा, फीका फीका। पर वो दोनों ने भी खाया, कुछ नहीं बोला। ये योगी की अवस्था है। हम्म। और एक बार जो लेना है एक ही बार थाली में ले लो, जो लेना है बार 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 थाली लेके जाते रहते हैं। पहले ही कम लो, इसका मतलब पहला नहीं है ऐसा कि एक ही बार लेना है तो पूरा भर दो कंप्लीट, और उसके बाद में और फेंक देते हैं। तो लाइट माइट की स्थिति में खाना, और बाबा को दृष्टि, भोग दृष्टि देके फिर स्वीकार करना, और समर्पण भाव के साथ, प्रार्थना के भाव के साथ, अहोभाव के साथ, और खुशी खुशी से, क्रोध में नहीं, और शांत चित्त से, और मोबाइल दूर, नीचे बैठ के खाओ तो बहुत अच्छा, सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट। नीचे बैठने की तो आदत ही चली गई है सबकी, तो नीचे बैठ के और हाथ से खाए तो बहुत अच्छा। <laughs> तो ये नेक्स्ट रील खाने वाली लाइट माइट की स्टेज नेक्स्ट। हाँ ये बहुत अच्छा है जो हमने शुरुआत जहाँ से चालू की। आज जब वतन में गई तो देखा कि एक सभा लगी गई, लगी हुई, धीरे धीरे आगे बढ़ती गई। बाप दादा ने के नयनों से स्वागत। फिर क्या देखा? फिर एक दृश्य देखा, बहुत मकान बन रहे हैं, और जैसे मकान में जब छत पड़ता है तो उसको बहुत आधार देते, फिर जब सीमेंट पक्का हो जाता है तो आधार लकड़ी पट्टी आदि निकाल देते। तो इस तरह मकान बनने की, छत भरने की कारोबार बहुत जोर शोर से चल रही थी। और इस मैं इस मकान को देखती रही और बाबा गायब हो गए। बाबा ने यह दिखाया कि मकान बनने के पहले आधार दिया जाता है और फिर आधार निकाला जाता है। ऐसे ही दृश्य देखते मैं यहाँ पहुंच गई। क्या दृश्य देखा? कैसा दृश्य दिखाया कि मकान बन रहा है और आ गए, आधार दिए गए, आधार हटा दिए गए। Moral of the story.
जब छोटा झाड़ छोटा होता है ना, छोटा झाड़ तो क्या होता है? उसको क्या कहते हैं? कुंपन। क्या कम बाढ़ लगाई जाती है मराठी में, तो बाढ़ लगाई जाती है एक, उसकी रक्षा की जाती है। और जब वो वटवृक्ष बन जाता है तो हाथी से बाँध दो तो भी नहीं गिरता। तो जब छोटा होता है तब क्या चाहिए? आधार। और जब बड़े होते हैं तो आधार की आवश्यकता नहीं, फिर दूसरों को आधार देना पड़ता है। यहाँ पर भी बाबा हट गए, गुरु हट जाता है, नहीं तो गुरु ही बाधा बन जाता है, व्यक्ति हट जाता है, नहीं तो उसमें फंसना चालू हो जाता है। उस दिन निर्मला दीदी क्लास में सुना रही थी कि जब मम्मा बाबा गए और दादी दीदी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दे गई, दी गई यज्ञ की, इकतीस जनवरी की जो मुरली है, एक साल तक सब एक ही गायन करते थे। मम्मा थे तो ऐसी पालना होती थी, बाबा थे तो ऐसा होता था, मम्मा थी तो ऐसी थी। मतलब दीदी दादी है पर उनके सामने क्या कहते रहते थे कि मम्मा ऐसी करती थी, मम्मा हमारी ऐसी पालना करती थी, बाबा हमको ऐसा करते थे। पर एक साल होते होते फिर कहने लगे कि नहीं नहीं, दीदी दादी मम्मा बाबा जैसी पालना दे रहे हैं। <laughs> दीदी दादी मम्मा बाबा जैसी पालना दे रही। जब बाबा ने शरीर छोड़ा, 125 सेंटर थे, और रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी? प्रकाश मणि दादी को। और जब दादी ने शरीर छोड़ा तो 120 देशों में सेंटर थे। इतना सेवा का विस्तार किया। इसके लिए इस पीरियड को हमने क्या कहा है? पीरियड ऑफ एक्सपांशन, 2007 तक, 70 से जितनी दादी ने सेवाओं की विस्तार किया, विस्तार किया, कोई और होता तो शायद नहीं कर सकता इतना विस्तार। दादी को बाबा के कमरे में गई कि नया संकल्प आ गया। आज दादी को संकल्प आया है। कौन सा संकल्प आया है? सारे गीता पाठशाला वालों ये करो, गांव में ये करो, गांव में वहां करो, एक लाख का प्रोग्राम करना है, ये करना है, वो करना है। चैन से किसी को बैठने ही नहीं देती थी। जो बाबा ने शरीर छोड़ा तो 125 सेंटर भारत में, भारत में, और दादी ने जब शरीर छोड़ा तो 120 देशों में सेंटर। एक एक मूवमेंट कैसा गया होगा इस आत्मा का। ना खुद सोई, ना किसी को सोने दिया, ना खुद चैन से रही, ना किसी को। अर्थात लगन लगन लगन, सेवा सेवा सेवा, धुन, क्या करूं और क्या नहीं करूं, कैसे प्रत्यक्ष करूं, ऐसी एक जिसको कहते हैं डिवाइन डिसकंटेंट, कि बस करना है करना है करना है। नेक्स्ट, तो यहां क्या सुना? मकान, आधार हट गए। अगर बाबा कंटिन्यूअस रहते थे तो सब लोग किस में डूबे रहते थे? बाबा में, बाबा का प्यार, बाबा की टोली, बाबा के इर्द गिर्द घूमते रहते, बाबा को पत्र लिखो। आधार ही चला गया जो मेन था।
और उस दिन निर्मला दीदी ने यह भी कहा, दो दिन तक दादी नहीं रोई, सबको सुनाती थी, दादी को रोना नहीं है, रोना नहीं है, बाबा चले गए, ड्रामा की भाभी, जल्दी आ जाओ, जिसको आना है आ जाओ। परंतु तीसरे दिन दादी के भी आंखों से आंसू आ गए। <laughs> नेक्स्ट, हाँ तीसरा, यहाँ एक बहुत बड़ा हॉल दिखा और उस हॉल में क्या दिखाई दिया? बहुत बदबू से भरा हुआ हॉल। वतन में एक हॉल है जिसमें बहुत बदबू, फिर धीरे धीरे उस कमरे में दो तीन अगरबत्ती रखी हुई है, फिर उनकी खुशबू फैलने लगी। बाबा ने सुनाया, देखो बच्ची, चारों तरफ बदबू का वायुमंडल था, लेकिन इतनी सी अगरबत्ती ने वायुमंडल को बदल दिया। तो तुम बच्चों पर जब देखो कि वायुमंडल का असर होता है, क्या करो तब? इतनी सी अगरबत्ती ने वायुमंडल, तो अगरबत्ती का मिसाल सामने रखो कि हम सर्वशक्तिमान बाप के बच्चे, अगर अगर वायुमंडल का असर हमारे पर आए तो इससे तो अगरबत्ती अच्छी है। बाबा कहते थे, क्या तुम अगरबत्ती से भी गए गुजरे हो? अगरबत्ती इतनी पतली दुबली थिन बिल्ट, लकड़ी छाप पहलवान, तुम क्या इससे भी गए गुजरे हो? वो पूरे वायुमंडल को बदल देती है, तुम नहीं बदल सकते। तो क्या करो, तुम बच्चे पावरफुल खुशबूदार बनेंगे, तब यह वायुमंडल दब जाएगा। इस लाइन को कुछ करना ही नहीं है, बड़ी लाइन खींचनी है, ये हमेशा याद रखना है दिन रात। दूसरे लोगों के साथ मुझे अनजान सबसे बेस्ट शब्द है, अनजान इनोसेंट या होवनहार देवता है। नेक्स्ट कहाँ थे? हाँ वो ये हो गया। फिर लास्ट पॉइंट, हाँ तो इसमें बाबा ने चारों तरफ स्थापना की, संगठन में ये मालूम, हाँ आधार निकाल देना। अभी ये जो लास्ट संदेश है उसमें बाबा ने चार स्टेजेस की एक सीढ़ी दिखाई। पहली स्टेज थी ज्ञान सुनना, सुनाना, समझना, निश्चय करना, सोच करना, मंथन करना, यह थी पहली सीढ़ी। दूसरी सीढ़ी थी अंत समय जैसे विनाश हो रहा है, बाढ़ में डूब रहे, कहाँ क्या हो रहा है, लेकिन शक्ति दल पांडव बिल्कुल अचल रोल। चार दृश्य दिखाए। पहला दृश्य था ज्ञान सुनना, सुनाना, चिंतन करना, मनन करना, सोचना। दूसरा विनाश हो रहा है और अचल अडोल। तीसरा आत्माएं जैसे निकलकर परमधाम में गुब्बारे मौफिक जा रही है। फिर परमधाम की सीन भी बाबा ने दिखाई, आत्माएं शरीर छोड़कर ऊपर जा रही है। और चौथा स्वर्ग में दिखाया, स्वर्ग में आत्माएं कैसे कैसे छोटे छोटे बच्चों में प्रवेश हो रही है। तो यह सभी स्टेजेस सीढ़ी के चित्र के रूप में दिखाई। यह सीढ़ी दिखाने का रहस्य बताते हुए बाबा ने कहा, बच्चों की बुद्धि में यह घूमता रहे कि अब हमारी क्या स्टेज है, जो अंतिम स्टेज धारण करनी है वह लास्ट, वह लक्ष्य पहले से ही बुद्धि में रखेंगे तो पुरुषार्थ तेज चलेगा। विनाश के समय की जो सीन दिखाई उसमें आप बच्चों की अचल अवस्था रहे। फिर बाबा ने हमें ढेर हीरे हाथ में दिए और कहा कि इन हीरों का टीका सभी को लगाना। यह हीरे क्या क्यों दे रहे हैं? क्योंकि हीरे मिसल आत्मा मस्तक में चमकती है, तो हर एक आत्मा हीरे मिसल चमक रहा है। तो चार स्टेजेस दिखाई। पहली स्टेज सोचना, चिंतन करना, दूसरा अचल अडोल, और तीसरा परमधाम में जाना, और चौथा वापस नीचे आना। और बाबा ने फिर एक लास्ट हीरे दिए और हीरो का तिलक लगाना है। लास्ट एक बात बता रहे, बाबा बच्चों से पूछते थे कभी कभी, बाबा के पास एक मीटर है बच्चों की अवस्था का, वो कौन सा मीटर है बताओ? और वो इसी कमरे में है। सब लोग देखने लगे कहाँ है कहाँ है, कौन सा मीटर है? ऐसा भी कोई मीटर होता है क्या कि मन की मीटर, अवस्था का मीटर? बाबा ने कहा वो क्या है, ये मेरा रेडियो, ये बच्चों की अवस्था का मीटर है। कैसे? क्योंकि बाबा इसमें रोज खबरें सुनते रहते हैं, और जब भी सुनते हैं यहाँ लड़ाई, यहाँ विनाश, अर्थात बच्चों का पुरुषार्थ ठीक चल रहा है। और जब साधारण सी खबरें सुनते हैं मतलब पुरुषार्थ जरा ढीला हो रहा है, <laughs> फीका पुरुषार्थ। तो ऐसी ये कुछ बातें आज हमने देखी। तो मदद तो उसकी लेनी है, परंतु निराधार रहना है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी, ये एहसास दिलाती है। सोचो तुमको कौन मिला है, कौन तुम्हारा साथी है। ओम शांति।
कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। सोचो तुमको कौन मिला है, सोचो तुमको कौन मिला है, कौन तुम्हारा साथी है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। पल भर जब भी होते अकेले, पास मेरे आ जाते हो। पल भर जब भी होते अकेले, पास मेरे आ जाते हो। धीमे धीमे कानों में अनहद नाद सुनाते हो। एक किरण अनदेखी आती, एक किरण अनदेखी आती, राह दिखा कर जाती है। भरते हुए ना किसी ने देखा, पर झोली भर जाती है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। एक बार कहा तुम मेरे हो, सौ बार तुम्हारा प्यार मिला। एक कदम चले तेरी राहों में तो जन्म जन्म का साथ मिला। ऐसी करुणा, ऐसी ममता, ऐसी करुणा, ऐसी ममता तेरी याद दिलाती है। प्यार में प्रभु के दिल खो जाता, आँख सजल हो जाती है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है। सोचो तुमको कौन मिला है, सोचो तुमको कौन मिला है, कौन तुम्हारा साथी है। कदम कदम पर मदद तुम्हारी ये एहसास दिलाती है।